Welcome to next exam. आज है 22 अक्टूबर 2022 और 22 अक्टूबर 2022 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज के इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारे पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगे और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में राष्ट्रीय पुलिस स्मृति दिवस कब मनाया गया है? तो अभी 21 अक्टूबर को राष्ट्रीय पुलिस स्मृति दिवस मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अच्छा, ये राष्ट्रीय पुलिस स्मृति दिवस मनाया क्यों जाता है? तो ये दिन उन बहादुर पुलिसकर्मियों को याद करने और उनको सम्मान देने के लिए मनाया जाता है जिन्होंने अपनी ड्यूटी के लिए अपनी जान तक गंवाई है। अच्छा, ये इंपॉर्टेंट डे वाला क्वेश्चन है। तो अभी 1 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय वृद्धजन दिवस, राष्ट्रीय स्वैच्छिक रक्तदान दिवस और विश्व शाकाहारी दिवस मनाया गया। अच्छा, 1 अक्टूबर को ही अंतर्राष्ट्रीय कॉफी दिवस मनाया गया। 2 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस और स्वच्छ भारत दिवस मनाया गया। 3 अक्टूबर को विश्व पर्यावास दिवस मनाया गया। 4 अक्टूबर को विश्व पशु दिवस मनाया गया। 5 अक्टूबर को विश्व शिक्षक दिवस मनाया गया। 7 अक्टूबर को विश्व कपास दिवस और विश्व मुस्कान दिवस मनाया गया। 8 अक्टूबर को विश्व प्रवासी पक्षी दिवस और भारतीय वायुसेना दिवस मनाया गया। 9 अक्टूबर को विश्व डाक दिवस मनाया गया। 10 अक्टूबर को विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस मनाया गया। 11 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाया गया। 12 अक्टूबर को विश्व गठिया दिवस मनाया गया। 13 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय आपदा न्यूनीकरण दिवस मनाया गया। 14 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय एक कचरा दिवस मनाया गया। अच्छा, 15 अक्टूबर को विश्व छात्र दिवस और ग्रामीण महिला अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया गया। 16 अक्टूबर को विश्व खाद्य दिवस मनाया गया। 17 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय गरीबी उन्मूलन दिवस मनाया गया और 20 अक्टूबर को विश्व सांख्यिकी दिवस और राष्ट्रीय एकता दिवस मनाया गया। तो अक्टूबर में अब तक इतने इंपॉर्टेंट डे मनाए गए हैं, ये आपको याद रखने हैं। अच्छा, आज के इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एक महीने लंबे काशी तमिल संगम का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो अभी वाराणसी में एक महीने लंबे काशी तमिल संगम का आयोजन किया जाएगा। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अच्छा, काशी तमिल संगम, इसका पर्पज क्या है? तो वाराणसी और तमिलनाडु के बीच ज्ञान और प्राचीन सभ्यतागत संबंधों के सदियों पुराने बंधन को फिर से खोजने के लिए ये काशी तमिल संगम का आयोजन किया जाएगा। अच्छा, तमिल यानी कि तमिलनाडु, तो ये है मैप में तमिलनाडु। तमिलनाडु की कैपिटल क्या है? चेन्नई। तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर कौन है? एम के स्टालिन। और तमिलनाडु के गवर्नर कौन है? आर एन रवि। अभी तमिलनाडु राज्य सरकार ने भारत का पहला स्लेंडर लॉरेंस अभ्यारण्य अधिसूचित किया। पेगाट्रॉन ने चेन्नई में आईफोन का निर्माण शुरू किया। अच्छा, तमिलनाडु की कैबिनेट ने ऑनलाइन जुए को नियंत्रित करने की मंजूरी दी। तमिलनाडु सरकार ने नंजरायन टैंक को पक्षी अभ्यारण्य के रूप में अधिसूचित किया है। अच्छा, पूरे देश में मछली का सबसे बड़ा उत्पादक है तमिलनाडु और पूरी दुनिया में मछली का सबसे बड़ा उत्पादक है चाइना। इंडिया तीसरे नंबर पे है। इंडिया में फलों का सबसे बड़ा उत्पादक आंध्र प्रदेश है, सब्जियों का सबसे बड़ा उत्पादक उत्तर प्रदेश है और चीनी का सबसे बड़ा उत्पादक महाराष्ट्र है। अभी खाद्य सुरक्षा सूचकांक जारी किया गया था, उसमें तमिलनाडु टॉप पर रहा था। तमिलनाडु ने तमिल थाई बजथू को अपना राजकीय गीत घोषित किया है। अच्छा, तमिलनाडु में सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व है, इसे अभी टी एक्स टू अवार्ड दिया गया। तमिलनाडु में जल्लीकट्टू का आयोजन किया जाता है और तमिलनाडु में आद्यपुरम त्योहार भी मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के रग्बी खिलाड़ी लियाम हैम्सन का निधन हुआ है? तो लियाम हैम्सन ये ऑस्ट्रेलिया के रग्बी प्लेयर थे और अभी इनका निधन हुआ। तो इस क्वेश्चन का डे ऑप्शन सही है। ये हैं लियाम हैम्सन और ये स्पेन के एक नाइट क्लब में डेड पाए गए। अब ये ऑस्ट्रेलिया के रग्बी प्लेयर थे, तो ये है मैप में ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल क्या है? कैनबरा। ऑस्ट्रेलिया की करेंसी क्या है? Australian dollar. और ऑस्ट्रेलिया के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? एंथनी अल्बनीज। कौन है? एंथनी अल्बनीज। अच्छा, अभी ऑस्ट्रेलिया के पूर्व बॉक्सिंग विश्व चैंपियन जॉनी फेमचॉन का निधन हुआ। ऑस्ट्रेलिया में होने वाले पिच ब्लैक अभ्यास में भारत शामिल हुआ। भारत और ऑस्ट्रेलिया ने देहरादून में नौवीं आर्मी टू आर्मी स्टाफ वार्ता आयोजित की। नासा ने ऑस्ट्रेलिया के स्पेस पोर्ट से पहला रॉकेट लॉन्च किया। फातिमा पैमान ये ऑस्ट्रेलिया संसद में हिजाब पहनने वाली पहली मुस्लिम महिला बनी है और ऑस्ट्रेलिया के शोधकर्ताओं द्वारा दुनिया का सबसे बड़ा पौधा खोजा गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में हुरून रिपोर्ट के अनुसार भारत के सबसे उदार व्यक्ति कौन बने हैं? तो एचसीएल के फाउंडर शिव नाडर भारत के सबसे उदार व्यक्ति बने हैं। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। इन्होंने एक साल में ग्यारह सौ इकसठ करोड़ रुपए का दान किया है। इसी के साथ ये भारत के सबसे उदार व्यक्ति बने हैं। ये हैं शिव नाडर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने भारत में अपना पहला ग्रीन डेटा सेंटर लॉन्च किया है? तो अभी फोन पे ने भारत में अपना पहला ग्रीन डेटा सेंटर लॉन्च किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अच्छा, फोन पे, तो फोन पे की स्थापना कब हुई थी? 2015 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? बेंगलुरु में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे सीईओ कौन है? समीर निगम। कौन है? समीर निगम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में इसरो के आदित्य एल वन मिशन के प्रधान वैज्ञानिक कौन नामित हुए हैं? तो अभी शंकर सुब्रमण्यम इसरो के आदित्य एल वन मिशन के प्रधान वैज्ञानिक नामित हुए। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब इसरो यानी कि इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, इसकी स्थापना कब हुई? 1969 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? बेंगलुरु में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे चेयरमैन कौन है? एस सोमनाथ। कौन है? एस सोमनाथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में Guinness book of world records ने सप्ताह का सबसे खराब दिन किसे घोषित किया? तो अभी Guinness book of world records ने सप्ताह का सबसे खराब दिन सोमवार को घोषित किया है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। एक्चुअल में सैटरडे संडे की ऑफिस की छुट्टी रहती है, तो मोस्टली एम्प्लॉय सबसे ज्यादा आलस फील करते हैं मंडे को, इसलिए Guinness book of world records ने सोमवार को सबसे खराब सप्ताह का दिन घोषित किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत ने अगली पीढ़ी की अग्नि बैलिस्टिक मिसाइल का सफल परीक्षण कहाँ किया है? तो अभी उड़ीसा में भारत ने अगली पीढ़ी की अग्नि बैलिस्टिक मिसाइल का सफल परीक्षण किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब उड़ीसा, तो ये है मैप में उड़ीसा। उड़ीसा की कैपिटल क्या है? भुवनेश्वर। उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर कौन है? नवीन पटनायक। और उड़ीसा के गवर्नर कौन है? गणेशी लाल। अच्छा, उड़ीसा में है वेलर द्वीप, और वेलर द्वीप का नाम बदल के एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप रखा गया। उड़ीसा दिवस या उत्कल दिवस कब मनाया जाता है? 1 अप्रैल को। अभी उड़ीसा सरकार ने संविदा भर्ती को समाप्त किया है। अश्विनी वैष्णव ने भुवनेश्वर में भारत के पहले एल्यूमिनियम फ्रेट रैक का उद्घाटन किया। उड़ीसा में हैंगिंग सोलर फेंसिंग लगाई गई और भुवनेश्वर में कलिंगा स्टेडियम में फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप शुरू हुआ। अच्छा, उड़ीसा में सुनाबेड़ा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, कोठागढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, नलवन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, बाईसीपल्ली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, देवरीगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, गहिर मठ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और चिल्का लेक है। चिल्का लेक भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की लेक है।
उड़ीसा में रसीकुलिया बीच है, गोल्डन बीच है। अभी यूनेस्को ने उड़ीसा के दो गाँव को सुनामी रेडी डिक्लेयर किया था। वो दो गाँव कौन से हैं? न्योलिया शाही और वेंकट रायपुर। उड़ीसा में लिंगराज टेंपल है, कोणार्क टेंपल है और जगन्नाथ टेंपल है। इतना आपको उड़ीसा के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जियो ने हाई स्पीड 5G के लिए किसके साथ साझेदारी की है? तो अभी जियो ने हाई स्पीड 5G के लिए नोकिया के साथ साझेदारी की। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। जियो ने नोकिया और एरिक्सन के साथ हाई स्पीड 5G के लिए साझेदारी की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में यूएनएचआरसी के विशेष दूत के रूप में नियुक्त होने वाली पहली भारतीय कौन बनी है? तो यूएनएचआरसी यानी कि United Nation Human Rights Council के विशेष दूत के रूप में नियुक्त होने वाली पहली भारतीय बनी है डॉक्टर के पी अश्विनी। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये हैं डॉक्टर के पी अश्विनी और यही यूएनएचआरसी के विशेष दूत के रूप में नियुक्त होने वाली पहली भारतीय बनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस आईआईटी ने राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा पुरस्कार जीता है? तो अभी आईआईटी मद्रास ने राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा पुरस्कार जीता। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब आईआईटी तो अभी शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने आईआईटी दिल्ली में आई इनक्वेंटिंग का उद्घाटन किया। भारतीय भाषा प्रौद्योगिकी को बढ़ावा देने के लिए आईआईटी मद्रास ने नीलेकड़ी केंद्र लॉन्च किया। आईआईटी कानपुर ने निरामन का त्वरक कार्यक्रम शुरू किया। आईआईटी कानपुर ने अंतरिक्ष रोबोट के लिए जैव प्रेरित कृत्रिम मांसपेशी विकसित की और आईआईटी मद्रास ने सेप्टिक टैंक को साफ करने के लिए रोबोट भी डेवलप किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में बुक माई शो और किस बैंक ने प्ले क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया है? तो अभी बुक माई शो और आरबीएल बैंक ने प्ले क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अच्छा, आरबीएल बैंक, इसकी स्थापना कब हुई? 1943 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मुंबई में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे एमडी एंड सीईओ कौन है? आर सुब्रमण्य कुमार। कौन है? आर सुब्रमण्य कुमार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के गृह मंत्री सुएला ब्रेवरमैन ने अपने पद से इस्तीफा दिया है? तो सुएला ब्रेवरमैन ये ब्रिटेन के अभी तक गृह मंत्री थे, लेकिन इन्होंने अभी अपने पद से इस्तीफा दे दिया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये मात्र 43 दिन ब्रिटेन के गृह मंत्री रहे और ब्रिटेन की जो प्राइम मिनिस्टर हैं लिज ट्रस, उन्होंने मात्र 45 दिन के बाद अपने पद से इस्तीफा दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी ने कहा चौंतीस सौ करोड़ रुपए से अधिक की परियोजनाओं की शुरुआत की?
तो प्रधानमंत्री मोदी ने उत्तराखंड में अभी चौंतीस सौ करोड़ रुपए से अधिक की परियोजनाओं की शुरुआत की। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अब उत्तराखंड तो ये है मैप में उत्तराखंड। उत्तराखंड की कैपिटल क्या है? देहरादून। अच्छा, एक कैपिटल है देहरादून और एक कैपिटल है गैरसैंण। गैरसैंण समर कैपिटल है और देहरादून विंटर कैपिटल है। उत्तराखंड के चीफ मिनिस्टर कौन है? पुष्कर सिंह धामी। और उत्तराखंड के गवर्नर कौन है? गुरमीत सिंह। अभी उत्तराखंड के औली मिलिट्री स्टेशन में रक्षा मंत्री ने शस्त्र पूजा की थी। रक्तदान अमृत महोत्सव में उत्तराखंड को दूसरा स्थान मिला है। स्कूल स्वच्छता शिक्षा कार्यक्रम पहल उत्तराखंड में शुरू की गई और ऋषभ पंत को उत्तराखंड का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। अच्छा, उत्तराखंड में जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क है। ये भारत का सबसे पुराना नेशनल पार्क है। सबसे पुराना है इसीलिए इसका पूर्व नाम पूछा जाता है। इसका पूर्व नाम है हैली नेशनल पार्क। अच्छा, उत्तराखंड में फूलों की घाटी है। फूलदेही त्योहार उत्तराखंड में मनाया जाता है। हरेला पर्व भी उत्तराखंड में मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आकाश फॉर लाइफ अंतरिक्ष सम्मेलन कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो अभी देहरादून में आकाश फॉर लाइफ अंतरिक्ष सम्मेलन आयोजित किया जाएगा। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में कट्टी बिहू त्योहार किस राज्य में मनाया गया? तो अभी असम में कट्टी बिहू त्योहार मनाया गया, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज्यादा से ज्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीजें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में पांचवें खेलो इंडिया यूथ गेम्स कहां आयोजित किए जाएंगे? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram पर इंद्रेश आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज की इस वीडियो का टारगेट है चालीस हजार लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। NEXT EXAM always with you. Thanks for watching.